आज मैं लेकर आई हूँ एक home remedy. यदि डेली एक चम्मच इसे दूध के साथ खाएंगे तो आंखों को ठंडक मिलेगी और आंखों की रोशनी भी बढ़ेगी। ये टेस्टी भी है तो बच्चे भी इसे बड़े ही चाव से खाएंगे। हेलो एवरीवन, मैं हूं अंजना। तो शुरू करते हैं बनाना आंखों को ठंडक देने वाली एक home remedy. इसे बनाने के लिए हम लेंगे एक कटोरी बादाम। हमने जो बादाम लेनी है वो गुरबंदी बादाम लेनी है, जो कि क्वालिटी में अच्छी होती है। बादाम में होता है खूब सारा प्रोटीन और फाइबर। बादाम खाने से इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होती है। बादाम में विटामिन ई भी प्रचुर मात्रा में होता है, जो कि दिमाग को तेज करता है। बादाम के साथ साथ हमने लेनी है एक कटोरी सौंफ। आमतौर पर देखा जाता है सौंफ का प्रयोग माउथ फ्रेशनर के रूप में किया जाता है, लेकिन सौंफ से पाचन संबंधी समस्याएं दूर होती हैं। सौंफ खाने से आंखों को ठंडक मिलेगी और आंखों की रोशनी भी बढ़ेगी। सौंफ के साथ साथ हमने लेनी है धागे वाली मिश्री। इस रेमेडी को बनाने के लिए हमने केवल धागे वाली मिश्री ही लेनी है, जो कि केमिकल फ्री होती है और इसके साथ साथ ये चीनी की तुलना में कम मीठी होती है। ये जो मिश्री होती है वो अनरिफाइंड होती है, इसे खाने से कोई नुकसान नहीं होता। मिश्री के साथ साथ हमने लेनी है एक चम्मच काली मिर्च। काली मिर्च में होते हैं एंटीऑक्सीडेंट गुण, जो कि इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करते हैं। सबसे पहले एक पैन में बादाम डालकर इसे रोस्ट कर लेंगे। इसे हमने बिल्कुल हल्का सा रोस्ट करना है और इसे लो फ्लेम पर ही रोस्ट करना है। रोस्ट करने से इसे पीसने में भी आसानी रहेगी और इसके साथ साथ इस रेमेडी की शेल्फ लाइफ भी बढ़ेगी। यहाँ पर बादाम रोस्ट हो चुकी है, इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हम सौंफ को भी रोस्ट करेंगे, लेकिन इस बात का पूरा ध्यान रखें कि इन्हें हमने बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना, बाद में पता लगे कि इनके विटामिन तो हमने सारे जला ही दिए। इसे पैन में डाल देंगे सौंफ और सौंफ को भी लो फ्लेम पर हल्का सा रोस्ट करेंगे और इसी में डाल देंगे काली मिर्च, ताकि ये भी थोड़ी सी रोस्ट हो जाए। बस हल्का सा गर्म होते ही इन्हें भी एक प्लेट में निकाल लेना है। और जो धागे वाली मिश्री ली थी उसके धागे को तो निकाल देना है और इसे सबसे पहले हम कूट लेंगे ताकि इसे पीसने में आसानी रहे। और ये देखिए, इस प्रकार से मैंने मिश्री को कूट लिया है और इसके धागे को हम निकाल देंगे। एक लेंगे मिक्सर जार और इसमें हम डाल देंगे बादाम गिरी। सबसे पहले हम बादाम गिरी को पीसेंगे। इनको हमने अलग-अलग पीसना है।
और यहाँ पर देखिए बादाम गिरी पिस चुकी है। इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और इसी में डालेंगे सौंफ और इसे भी हम पीस लेंगे। और यहाँ देखिए सौंफ के साथ साथ काली मिर्च भी पिस चुकी है और इसे भी मैंने एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया। इसी मिक्सर जार में मिश्री को भी डालकर पीस लेंगे। और मिश्री को पीसने के बाद एक बाउल लेंगे और इसमें डालेंगे पीसी हुई बादाम। वैसे तो हम इन सबको कच्चा भी पीस सकते हैं, लेकिन रोस्ट करने से थोड़ा सा इसका टेस्ट अच्छा आएगा, जिससे बच्चे भी इसे बड़े मज़े से खाएंगे और इसके साथ साथ इसकी शेल्फ लाइफ भी बढ़ेगी। यदि हम काफ़ी मात्रा में इसे बनाएंगे तो ये जल्दी से ख़राब नहीं होगा। इसी में डाल देंगे सौंफ का पाउडर और काली मिर्च को तो हमने सौंफ के साथ ही पीस लिया था। इसी में डाल देंगे मिश्री। मिश्री को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बस अब इन सबको हमने अच्छे से मिक्स करना है। वैसे तो बहुत से लोग इस रेसिपी के बारे में जानते होंगे, क्योंकि ये रेसिपी हमारे पुराने टाइम से चली आ रही है। और इसे हमने लेना कितना है, एक चम्मच इसे हमने दूध के साथ लेना है। यदि हम इसे सोते वक्त लेंगे तो सबसे बेस्ट है, क्योंकि रात भर ये पूरी बॉडी को रिपेयर करेगा। और इसे वैसे खाली पेट भी दूध के साथ लिया जा सकता है।
इसे हम किसी भी एयर टाइट कंटेनर में डालकर स्टोर करके रख सकते हैं।
तो आप भी इस हेल्दी रेसिपी को बना सकते हैं। वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। तो मिलेंगे मेरी नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी और एक नई किचन टिप्स के साथ। Keep smiling, stay healthy.